नमस्कार खेलड़ा में आपका स्वागत है भारती टीम को बंगलादेश के बाद अब अपने घर में स्रिलंका की खिलाब वंडे और टी-20 मैचों की सीरीज खेलनी है इसके लिए भारती टीम का सेलेक्शन होना भी बाकी है मगर इसको लेकर अब एक बड़ी खबर सामने आई है स्रिलंका के खिलाब सीरीज के लिए टीम इंडिया का एलान इसी हपते में हो सकता है इसमें बड़ी बात यह है कि टीम इंडिया का सेलेक्शन चेतन सर्मा के नित्रितु में पुरानी चैन समीती ही करेगी ऐसा इसलिए होगा क्योंकि नई सेलेक्शन कमेटी की न्यूकती एक हफते के अंदर होना मुम्किन नहीं है यह जानकारी न्यूज एजेंसी पी टी आई ने बिसी सी आई सुत्रों के हवाले सी दी है आपको बता दे कि हाली में हुए टी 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 वर्लकप में भारती टीम का प्रदर्सन अच्छा नहीं रहा था यही कारण है कि उसके बाद चेतन सर्मा के नेत्रित वाली सेलेक्शन कमेटी को बर्खास्त कर दिया गया था इसके बाद नई कमेटी के लिए आवेदन भी मंगवाए गए थे नई सेलेक्शन कमेटी के लिए अब इंटर्व्यू होना बाकी है जो 26 से 28 दिसंबर के बीच होंगे नई सेलेक्शन कमेटी की न्यूकती सलाकार समीती ही चुनेगी आपको बता दे कि BCCI सुत्र से यह भी निकाला जा रहा है कि पुरानी चैन समीती साय स्रिलंका के खिलाप होने वाली वाइड बॉल सीरीज के लिए टीम का चैन करेगी अभी तक ऐसा नहीं लगता है कि रोहिस सर्मा की उंगली T20 सीरीज से पाले पुरी तरह ठीक होगी आपको ले यहा है कि बता है कि झाले यहाँ पुरा भी यहाँ होगी